हेलो भाई, नमस्कार, जय हिंद, कैसे हैं आप सभी। तो SSC CGL 2024 के प्री की जो आंसर की है वो आ चुकी है और जब से आंसर की आई है, जिन लोगों ने अपनी आंसर की देख ली है, अपना मार्क्स चेक कर लिया कि कितने मार्क्स बन रहे हैं, तब से एक खलबली सी मची हुई है स्टूडेंट्स के अंदर कि हमारा प्री क्लियर हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, हमें मेंस की तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, हमें 2025 की तैयारी शुरू करनी चाहिए क्या। तो इस वीडियो के अंदर आपके जितने भी डाउट्स हैं मैं उन सभी का जवाब लेके आया हूँ। छोटी सी वीडियो है, अगर आप वीडियो को एंड तक देख लोगे तो फिर आपको कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, ट्रस्ट में। इस वीडियो के बाद आपके जितने भी डाउट्स हैं वो सारे जो हैं आपके डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। तो एक बार ध्यान से और आराम से रुक कर इस वीडियो को देख लेना, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों के साथ में डिस्कस करूं, आप सबको पता है कि आरबीई चैनल पे जो हमारे शुभम जैन सर हैं, आप सबको पता है कि उनकी जो एनालिसिस है, उनका जो कट ऑफ प्रिडिक्शन होता है वो ऑलमोस्ट बिल्कुल सही होता है, ऑलमोस्ट बिल्कुल सही होता है ना। तो उन पे तो हम भरोसा कर ही सकते हैं क्योंकि वो अच्छी तरीके से क्या करते हैं, पूरा का पूरा डेटा कलेक्ट करके उसके बाद में अपना एनालिसिस जो है वो करते हैं। उसके बाद आप लोगों के सामने एक जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो रखते हैं। थोड़ा सा मार्जिन वो लेके चलते हैं पाँच दस नंबर का, लेकिन आपको एक ओवरऑल जो आइडिया है वो लग जाता है। तो अगर मैं बात करूं कि उन्होंने जो बताया था, जो प्रिडिक्ट किया है उनके हिसाब से अगर मैं बताऊं तो यूआर कैटेगरी का जो सेफ स्कोर उन्होंने बताया वो उन्होंने बताया 137, लेकिन ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन है मेरे भाई। उन्होंने यहाँ पर लिखा हुआ है एक्सपेक्टेड नॉर्मलाइज्ड कट ऑफ, यानी कि ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन है, ठीक है। अगर मैं बात करूं ओबीसी कैटेगरी की, तो ओबीसी की जो कट ऑफ उन्होंने बताई है कि कितनी जा सकती है 134। और अगर मैं ईडब्ल्यूएस की बात करूं तो ईडब्ल्यूएस का उन्होंने बताया भाई 130। और अगर मैं बात करूं एससी तो एससी का जो कट ऑफ है 112। और अगर मैं बात करूं एसटी तो एसटी का जो कट ऑफ उन्होंने बता रखा है वो बता रखा है 103, ठीक है। उन्होंने ये भी क्लियरली बोल रखा है if scoring five ten marks below this there are still chances. अगर आप इससे पाँच दस नंबर नीचे भी लेकर आ रहे हो तो आपके बहुत अच्छे चांस है कि आपका जो प्री है वो क्लियर हो जाए। ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन है, एक चीज को ध्यान से आप समझ के चलो, ये आफ्टर नॉर्मलाइजेशन है, यानी कि अगर आप इससे पाँच दस कम स्कोर नीचे लेकर आ रहे हो, मैं पाँच या दस नहीं मानता, मैं आठ नंबर मान लेता हूं, ठीक है। यानी कि अगर यहाँ पर 137 बोला है, अगर इसमें से मैं आठ घटा दूंगा तो कितना आएगा 129, कितना आएगा 129, ठीक है। अगर इसमें से मैं आठ घटा दूंगा तो कितना बचेगा भाई, इसमें से आठ घटा दूंगा कितना बचेगा 126 बचेगा, ठीक है। इसमें से आठ घटा दूंगा 122 बचेगा, इसमें से घटा दूंगा कितना बचेगा 104 बचेगा। और इसमें से अगर मैं आठ घटा दूं, इसमें से ज्यादा नहीं घटाते, इसमें से थोड़ा सा कम घटाते, पांच ही घटा देते हैं अगर मान लो, तो यहां से बचा 98, कितना बचा 98। यानी कि अगर आप इसके आसपास में स्कोर कर रहे हो, अगर आप इसके आसपास में स्कोर कर रहे हो, अगर आपका रॉ स्कोर इतना बन रहा है, ठीक है, इनके हिसाब से, तो आपका जो प्री है वो क्लियर हो जाना चाहिए। लेकिन एक ऐसा ना कि अगर मैं भी अपने एनालिसिस को थोड़ा सा इसके अंदर ऐड कर दूं तो शुभम जैन सर की एनालिसिस बिल्कुल करेक्ट मुझे नजर आती है, लेकिन आप इसके अंदर जो है ना दो से तीन नंबर का जो है ना आप इसके अंदर मार्जिन और लेके चल सकते हो, ठीक है। यानी कि अगर 129 है, मैं आप लोगों को अपना एक अगर ओवरऑल आइडिया दूं, अगर इसके हिसाब से मार्कशीट के हिसाब से या आंसर की के हिसाब से अगर आपका स्कोर जो है 125 भी बन रहा है, अगर आप यूआर कैटेगरी से हो, तो आपके बहुत अच्छे चांस है कि आपका प्री जो है वो क्लियर हो जाएगा।
यूआर कैटेगरी से हो। अगर आप यहाँ से हो, ईडब्ल्यूएस से हो, अगर आपका स्कोर 120 भी बन रहा है तो आपका चांस है कि आपका प्री क्लियर हो जाएगा। अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हो, ओबीसी का कितना बताया 120, अगर आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हो तो आपका मेरे हिसाब से वही जो है ना इसके आसपास ही रहेगा, यानी कि 118 के आसपास अगर आपका स्कोर है तो आपका प्री क्लियर होने का चांस हो सकता है। अगर आप एससी कैटेगरी से हो तो अगर आपका स्कोर वही 100 से 102 के बीच में भी अगर आपका स्कोर रहता है, दो नंबर का और आप इसमें मार्जिन लेके चल सकते हो, और इसमें तो मार्जिन लेने की जरूरत नहीं क्योंकि ऑलरेडी हमने कम माना हुआ है इसके अंदर, ठीक है, 98 आप इसके अंदर मान के चलो। अगर आप आंसर की के हिसाब से अगर आप इतना स्कोर कर रहे हो, आप जिस कैटेगरी से आप देख लो यहाँ पर, अगर आप इतना स्कोर कर रहे हो तो बिल्कुल आप एक सेफ जोन में हो, आपका प्री क्लियर होने का जो चांस है वो हो सकता है। अब देखो हर कोई अपनी एक एनालिसिस ही आपको दे सकता है। ये टोटल जो एनालिसिस है मैंने अपने आप को एनालिसिस नहीं की है, जो शुभम जैन सर ने एनालिसिस की थी उसी में थोड़ा बहुत अपना जो आइडिया लगाया है मैंने वैकेंसी को देखते हुए, पिछले साल की कट ऑफ्स को देखते हुए, वो सारी चीज़ें देखते हुए मैंने अपना जो अनुमान है वो लगाया है, ठीक है। अब एक चीज़ को ध्यान से समझो, मेरी बात को आराम से समझो, कोई भी करेक्ट बिल्कुल प्रिडिक्शन तो कर नहीं सकता, बिल्कुल एक्यूरेट प्रिडिक्शन, मैं भी गलत हो सकता हूं, शुभम जैन सर भी गलत हो सकते हैं, है ना। और पासा जो है वो नीचे की तरफ भी जा सकता है और पासा ऊपर की तरफ भी जा सकता है, मतलब अभी पलड़ा जो है ना कहीं भी भारी हो सकता है। हो सकता है कि कट ऑफ इससे कम चली जाए, हो सकता है कट ऑफ इससे थोड़ी सी ज्यादा चली जाए, वो डिपेंड करेगा कि नॉर्मलाइजेशन किस तरीके से हुआ है किस शिफ्ट के अंदर, उस पर भी काफी डिपेंड करता है। मेरी बात आपको समझ में आ रही है? अब ये बात करते हैं कि कंफ्यूजन सबसे ज्यादा किन बच्चों के मन में है। कंफ्यूजन जो है ना सबसे ज्यादा उन बच्चों के मन में जिनका जो स्कोर है, उनका स्कोर जो है ना 110 से लेकर 120 के बीच में जिनका स्कोर है, सबसे ज्यादा जो कंफ्यूजन में है ना वो यही बच्चे हैं, क्योंकि जिनका स्कोर 120 से ऊपर है वो कहीं ना कहीं अपने आप को दिलासा दे चुके कि हाँ मेंस की तैयारी में लग जाओ, चांस है, चांस है। अगर आपका 120 है, 120 है, आप जनरल हो, तैयारी में लगे हो, तो अगर किसी और भी कैटेगरी से हो और आपका 120 है फिर तो बिल्कुल आपको लगना चाहिए तैयारी में। कंफ्यूजन है इनके बीच में, जिनका स्कोर 110 से 120 के बीच में है, इनके बीच में कंफ्यूजन है। और खास करके मैं यूआर कैटेगरी की अगर बात करूं, है ना, अगर इतना स्कोर उनका है तो उनको काफी ज्यादा टेंशन है। एक बात मैं आप लोगों के साथ शेयर करता हूं, अगर आप मेरे कहने अनुसार चलोगे, अगर आप मेरे बताए गए रास्ते पे चलना पसंद करोगे, तो सबसे पहली चीज आप मुझे एक बात बताओ, सबसे पहली चीज बहुत ध्यान से सुनना, क्या आपके पास आसपास में कोई ऐसा एग्जाम है जिसके लिए आप अपने मेंस को सेक्रीफाइस कर सको? बताओ, आपके पास आसपास में ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं है। घुमा फिरा के एक एमटीएस का एग्जाम है जो चल रहा है, और अगर आपने SSC CGL का एग्जाम दिया है तो मुझे ऐसा लगता है कि आप एमटीएस के लिए ऑलरेडी तैयार हो गए। आपको ऐसा करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं कि आप पूरा फोकस जो है एमटीएस पे शिफ्ट कर दोगे, क्योंकि एमटीएस और सीजीएल अलग नहीं है, सब्जेक्ट्स वही होते हैं। अगर आपने सीजीएल के लिए ढंग से पढ़ लिया है तो एमटीएस आप आराम से अच्छे से पेपर दे सकते हो, ठीक है। तो आपके पास आसपास में कोई भी ऐसा पेपर अभी नहीं है जिसके लिए आप अपने मेंस को सेक्रीफाइस करो। अगर आपके मन में ऐसा आता भी है कि नहीं सर मेरा स्कोर तो कम है, मैं 2025 की तैयारी करना चाहता हूं, तो एक चीज बताओ, 2025 की आप प्री की तैयारी करोगे तो प्री के अंदर कौन से सब्जेक्ट आते हैं मेरे भाई? वही आते हैं, इंग्लिश, मैथ्स, रीजनिंग, जीएस वही आता है। अच्छा मेंस में क्या आता है? वही आता है। यानी कि अगर आप प्री की भी तैयारी करना चाह रहे हो तो मैं कहता हूं मेंस की तैयारी कर लो ना। मेंस की तैयारी अगर बिल्कुल डेडिकेटेड होके, बिल्कुल डेडिकेशन के साथ अगर आपने मेंस लेवल की तैयारी कर ली, तो क्या तुमको लगता है कि तुम प्री के लिए तैयार नहीं रह पाओगे? प्री के लिए तो तुम अपने आप ही तैयार हो गए ना। मेरी बात समझ आ रही है? अगर मेंस में कुछ अलग पूछा जाता तो, तो थोड़ा सा यहाँ पर रिस्क वाला काम हो जाता, लेकिन जब मेंस में वही पूछा जा रहा है जो प्री में पूछता है, तो फिर तो आपको मेंस में ही लगना चाहिए। मेरी बात समझ में आ रही है? अगर आपका स्कोर 100 से प्लस भी है, अगर आपका स्कोर 100, 100 से प्लस भी है, ठीक है, 100 से प्लस वैसे चांस कम है अगर आप यूआर कैटेगरी से और अगर आपका स्कोर 100 ही है या 110 ही है तो आपका चांस थोड़ा सा कम है, 110 के आसपास अगर आप हो, 110 से प्लस जैसे जैसे आप जाते जाओगे वैसे वैसे आपका चांस थोड़ा सा बढ़ता जाएगा प्री क्वालिफाई करने का। मेरी बात समझ में आ रही है? लेकिन ये मेरा ओपिनियन है कि अगर आपका स्कोर 100 से प्लस भी है तो आपको मेंस की तैयारी करनी चाहिए। ऐसा मैं क्यों बता रहा हूं, मैंने आपको विद लॉजिक बता दिया, क्योंकि वैसे भी तो आप बिल्कुल जीरो से लगोगे ना प्री की तैयारी में, मेंस की तैयारी करोगे तो इसके लिए तो फायदा ही है ना। ऐसा तो नहीं कि यहाँ पर कुछ अलग पढ़ोगे, यहाँ पर भी वही चीज पढ़ोगे जो यहाँ पर पढ़ोगे, और कहीं ना कहीं तो आपको बेनिफिट ही मिलने वाला है। भगवान ना करे कुछ बिल्कुल चीजें ऊपर नीचे हो जाए, क्या पता आपका प्री क्वालिफाई हो जाए और आप मेंस की तैयारी ना कर रहे हो, फिर आपको अफसोस करना पड़ेगा। अब जैसे मान लो एक भाई के 120 नंबर है और वही सोच के बैठ गए कि नहीं यार 120 में तो हो ही नहीं सकता प्री क्वालिफाई, और जब रिजल्ट आया तो उनको पता चला कि रिजल्ट में उनका नाम है, और तब तक एक महीना डेढ़ महीना बीत चुका था और एक डेढ़ महीने के अंदर उन्होंने मेंस की तैयारी नहीं की थी। तब वो बैठकर अफसोस करेंगे कि यार काश मैं एक डेढ़ महीने में पढ़ लिया होता, क्योंकि प्री के अंदर अब आपको पता है चाहे आपका, चाहे आप कट ऑफ पे क्लियर करो, चाहे आप 180-90 नंबर ले आओ, चाहे 200 में से 200 ले आओ, आप सब इक्वल हो। क्योंकि प्री क्या है, क्वालिफाइंग है। प्री में आप कितना भी स्कोर करते हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, फर्क टोटल किससे पड़ता है कि आपका मेंस में कितना स्कोर है। इसीलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूं कि अगर आपका स्कोर इतना भी है ना, 100 से प्लस भी है, तो आप मेंस की तैयारी में करो, इसमें कोई हर्जा नहीं है। इसमें, इसमें ना तो आपका कोई खर्चा आ रहा है, है ना, इसमें ना तो कोई आपका एक्स्ट्रा एफर्ट लग रहा है, जो आप इसके लिए पढ़ रहे थे वही आप मेंस के लिए पढ़ोगे, मीन्स जो प्री के लिए पढ़ रहे थे वही मेंस के लिए पढ़ोगे। बल्कि मेंस के लिए डेडिकेटेड होकर अगर पढ़ गए तो मेरे हिसाब से तो प्री की तैयारी तुम्हारी बहुत अच्छी हो जाएगी। 2025 में किसी भी एग्जाम को टारगेट करोगे तुम तो फोड़ दोगे आराम से, क्योंकि जो बंदा मेंस की तैयारी कर रहा है वो प्री तो निकाल देगा, आराम से निकाल देगा। मेरी बात समझ गए? तो अगर आपका स्कोर इसके आसपास है आंसर की के हिसाब से, तो आप अपने आप को थोड़ा सा एक सेंस ऑफ रिलीफ जो होता है ना वो दे सकते हो कि हाँ मेरा प्री जो है क्वालिफाई हो सकता है। अगर इससे आपका नंबर प्लस है, एक दो नंबर भी तीन नंबर भी अगर प्लस है, फिर तो आप बिल्कुल रिलैक्स्ड हो जाओ कि आपका प्री जो है वो क्वालिफाई हो ही जाएगा। ऐसा अनुमानित है, अनुमान अगर लगाया जाए तो ऐसा है कि आपका प्री क्वालिफाई हो जाएगा। मैं उनके लिए बात कर रहा हूं जिनका स्कोर इससे कम है, जिनका स्कोर इससे कम है। अब किसी का 122, 125, 120 बन रहा है, किसी का 116, 118 बन रहा है, तो क्या आप मेंस की तैयारी छोड़ दोगे? नहीं छोड़नी है। वही चीज मैं आपको बता रहा हूं बार बार, ठीक है। तो अगर आपका स्कोर इतना है, इससे प्लस है या इसके आसपास भी हो, तो बिल्कुल आपको मेंस की तैयारी करनी है। ये एक बड़े भाई होने के नाते मैं आपको सलाह दे रहा हूं, क्योंकि बाद में ऐसा ना हो कि आपको पछताना पड़े। और मैंने क्या बताया, सबसे बार बार एक ही बात को रिपीट कर रहा हूं कि मेंस की तैयारी करने में हर्ज क्या है। प्री के लिए तो वैसे भी करोगे ना तैयारी, कम से कम ये तो है कि मेंस की तैयारी अगर करते रहोगे तो एक कम, कम से कम कंटिन्यूटी बनी रहेगी आपकी।
एक डिसिप्लिन बना रहेगा आपका। वरना अगर आप मेंस के लिए छोड़ दोगे तैयारी तो आप सोचोगे यार चलो एक महीना आप आराम कर लेते हैं, रिजल्ट आने के बाद देखा जाएगा। फिर ये जो एक महीने का गैप होगा ना दोस्त, इस एक महीने के बाद जब वापस से आप पढ़ना शुरू करोगे प्री के लिए तो बहुत मुश्किल होता है वापस से अपने आप को उस प्लेटफॉर्म पे लेके आना, वापस से अपने आप को उस ट्रैक पे लेके आना। मेरी बात को समझना, अगर आपका दो दिन भी पढ़ाई गैप हो जाए, पांच दिन भी पढ़ाई गैप हो जाए, तो वापस देखना छठे दिन बहुत मुश्किल होती है वापस से अपने आप को उस ट्रैक पे लेके आना। तो इतना गैप बिल्कुल भी मत करना, कम से कम इससे ये होगा कि आप पढ़ाई में जुड़े रहोगे, आप पढ़ाई से क्या रहोगे, अटैच रहोगे। जैसे रिजल्ट आया, रिजल्ट में आपका नाम नहीं है, मान के चलो भगवान ने करे आपका नाम नहीं है, प्री पे शिफ्ट हो जाओ, तरीके से तैयारी करना शुरू कर दो। कम से कम उससे ये तो हुआ कि आप पढ़ाई में लगे रहे, आपकी पढ़ाई नहीं छूटी। मेरी बात समझ में आ रही है? क्योंकि इसी में भलाई है, क्योंकि यही आपके पास एकमात्र ऑप्शन है और आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है। तो मेन तो स्कोर जो मैंने बताया वो ये बताया आपको, ये वाला जो स्कोर है ये मैंने आपको बताया, ठीक है। ये तो हो गया भाई, इसमें तो बिल्कुल आप श्योर रह सकते हो, ये वो स्कोर है जिसमें आप बिल्कुल श्योर रह सकते हो। और ये वो स्कोर है कि अगर इतना भी आपका बन रहा है तो कहीं ना कहीं आप एक मतलब एक आप उस पे हो, एक मार्जिन पे खड़े हो, आप आप एक मार्जिन पे खड़े हो कि हाँ आपका प्री जो है वो क्वालिफाई हो सकता है। और अगर इससे कम है तो मैंने क्या बताया, बेशक आप मार्जिन से नीचे हो, लेकिन अगर भगवान ने साथ दिया, किस्मत ने साथ दिया, पता नहीं पासा कब पलट जाए, क्या हो जाए, फिर आपको बाद में अफसोस ना करना पड़े, इसलिए मेंस की तैयारी में लग जाओ। तो I hope अब आपके मन में किसी भी तरह का कोई डाउट नहीं होगा, किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन नहीं होगा। इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हो स्क्रीनशॉट लेके रख लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो किसी भी प्रकार का अपने मन में डाउट मत रखो, मेंस की तैयारी में बिल्कुल लग जाओ, ठीक है। और दूसरी बात, मेंस की तैयारी में लगने के लिए मैंने आपको बता रखा कि ये जो इंग्लिश का फ्री बैच है मेरा, बिल्कुल फ्री बैच, एप्लीकेशन के ऊपर चलता है, यूट्यूब पे नहीं चलता क्योंकि यूट्यूब के ऊपर डिस्टर्बेंस ज़्यादा है और भटकाव वहाँ पे ज़्यादा है, ज़्यादा बच्चे वहाँ पे भटक जाते हैं, ठीक है। ये लक्ष्य 2024 के नाम से बैच है, मेंस स्पेशल बैच है, CHSL 2024 के लिए भी नवंबर में एग्जाम है 18 तारीख को, और CGL 2024 के लिए भी ऑलरेडी क्लासेस इसकी स्टार्ट हो चुकी है, चार क्लासेस हो चुकी है इसकी, ठीक है। और देखो एक चीज मैं आपको दिखा दूं यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट चीज अगर आपको दिख रहा है, देखो इस क्लास को देखने वाले बच्चे देखो कितने हैं। इसका जो इंट्रोडक्शन वाला क्लास मैंने लिया था, ये लक्ष्य 2024 जो मेंस वाला क्लास है, इस क्लास को देखने वाले बच्चों की संख्या है 5335। तो ऐसा नहीं है कि 100-200 बच्चे आए हैं, ऐसा नहीं है, बच्चे जो है ना 5000 से ऊपर बच्चे मेरे पास इस प्लेटफॉर्म पे आए हैं और यहाँ पे आके उन्होंने जो है इंट्रो वाला जो लेक्चर है वो देखा है। उसके बाद भी देखो डिस्कशन वाला जो लेक्चर था ये भी देखो 4827 बच्चों ने देखा है, ठीक है। और इसके अलावा लेक्चर्स में भी जब आप जाओगे तो लेक्चर्स किस तरीके से आपको मिलेंगे मैं आपको एक बार दिखा देता हूं, ठीक है। फ्री बैच है ये, इसके लिए कोई पेमेंट आपको नहीं देनी है, कोई पे आपको नहीं करना है, बस एप्लीकेशन डाउनलोड कर लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां से कर लो, ठीक है। या फिर डिस्क्रिप्शन में जाओ, डायरेक्ट लक्ष्य बैच का लिंक भी आपको मिल जाएगा, तो डायरेक्ट उस पर क्लिक करोगे सीधा आप बैच पे पहुंच जाओगे, या फिर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना प्ले स्टोर पे जाके English by Roshan sir. Laptop या कंप्यूटर में क्लास लेते हो तो W W W dot English by Roshan dot com, www.englishbyroshan.com डालोगे वहां पर आ जाएगा। इसके अंदर मैं टोटल चीजें कराने वाला हूँ, कंप्लीट ग्रामर कराने वाला हूँ, कंप्लीट मैं आपको वोकैब कराने वाला हूँ सात हज़ार से ज़्यादा, कंप्लीट मैं आपको parajumble, cloze test, reading comprehension की प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, ठीक है, स्मार्ट अप्रोच के साथ में, चैप्टर वाइज और मिसलेनियस प्रैक्टिस भी कराने वाला हूँ क्विजेज के साथ में, और साथ में वीकली आपका डाउट सेशन भी लेने वाला हूँ। ये सारी चीज़ें आपको एब्सोल्युटली फ्री मिलेंगी। इसके अलावा आपको क्लास में जो मैं पढ़ाऊंगा वो क्लास नोट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। आप जाके देखोगे एप्लीकेशन पे मैंने क्लास नोट्स डाल रखे हैं, क्लास नोट्स मिलेंगे और साथ में आपको जो प्रैक्टिस पीडीएफ है वो भी आपको मिलेगी, प्रैक्टिस पीडीएफ भी मिलेगी आपको अलग से, क्लास नोट्स के साथ में प्रैक्टिस पीडीएफ। डेमो लेना चाहते हो तो जाओ एप्लीकेशन पे, कोर्स में जाओ, वहां पर आपको क्या करना है, देखो कुछ इस तरीके का आपको मिलेगा। जब आप इस लक्ष्य बैच को ओपन करोगे एप्लीकेशन पे जाके, तो ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का खुलेगा ये। आपको इस रिकॉर्डेड वाले सेक्शन में जाना है, क्योंकि जब लाइव होता हूं तब तो यहाँ पर दिखाता है, लेकिन अब जो लाइव नहीं है, मतलब जो लाइव क्लास मैंने ली है अब तो वो रिकॉर्डेड फॉर्म में डल गई ना एप्लीकेशन पे। ऐसा ही होता है, मैंने लाइव लिया, लाइव खत्म होते ही वो रिकॉर्डेड में अपने आप आ जाता है, ताकि आप उसको बाद में भी देख सको। रिकॉर्डेड पे क्लिक करोगे तो इसको मत देखना, इसके अंदर मैंने डिस्कशन किया हुआ बच्चों से, ठीक है, कि कैसे तैयारी करनी, क्या क्या करना, देखना तो देख भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद इस तरीके से आपको फोल्डर्स मिल जाएंगे। पहला फोल्डर है ग्रामर प्रैक्टिस के नाम से, दूसरा है वोकैब प्रैक्टिस के नाम से, तीसरा है कॉम्प्रिहेंशन प्रैक्टिस के नाम से, चौथा है मिसलेनियस प्रैक्टिस के नाम से। और देखो यहाँ पर एक बोनस में मैंने आपको एक चीज और दे रखी है, थ्योरी दे रखी है मैंने आपको फ्रॉम वीओडी बैच। जो मेरा वीओडी बैच है एप्लीकेशन पे पेड बैच है भाई, वो वीओडी बैच जो है मेरा वो पेड बैच है। उस पेड बैच से जो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की थ्योरीज हैं वो मैंने यहाँ पर आपको निकाल के बिल्कुल फ्री में दे दी है। जैसे यहाँ पर देखो तेरह वीडियोज ऑलरेडी अपलोड मैंने कर दिए हैं। ये तेरह वीडियोज क्या हैं? ये पैराजम्बल और क्लोज टेस्ट का कंप्लीट लेक्चर मैंने यहाँ पर उठा के डाल दिया है। तो अगर आपको थ्योरी पढ़नी है तो थ्योरी आपको इस वाले सेक्शन में बिल्कुल फ्री में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इतना सब कुछ आप लोगों के लिए अगर मैं फ्री कर रहा हूं और पांच हजार से ज्यादा बच्चे हमारे साथ अगर जुड़ चुके हैं, तो इस बार आप अच्छे से जानते हो कि अगर इंग्लिश का रिजल्ट आएगा सबसे ज्यादा तो जहां तक मुझे लगता है कि मेरे पास से आएगा सबसे ज्यादा। अगर मैं नहीं भी मानूं तो मेरे पास से बहुत ज्यादा रिजल्ट आएगा, मुझे इतना पता है, क्योंकि पांच हजार से प्लस बच्चे मेरे साथ हैं और लगातार बच्चे मेरे साथ जुड़ रहे हैं। तो मैं इतना कॉन्फिडेंट हूं। और उस बैच के अंदर सारे के सारे बच्चे जो है ना तेज तर्रार बच्चे हैं। जब मैं प्रैक्टिस करा रहा होता हूं तो बोर्ड पे क्वेश्चन आने से पहले बच्चा आंसर बता देता है कि क्वेश्चन आया, स्लाइड नेक्स्ट हुआ, बच्चा आंसर बताता है सर इसका सी है, इसका बी है। इस तरीके से हम लोग प्रैक्टिस करते हैं धुआंधार तरीके से। आप जाओ डेमो देख लो, यहाँ पे क्लिक करोगे देखो दो दो क्लासेस मैंने डाल दी हैं, लाइव क्लास हुई थी। ग्रामर प्रैक्टिस को क्लिक करोगे इसके अंदर दो क्लासेस हैं। वोकैब प्रैक्टिस पे क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पर अलग अलग फोल्डर्स खुलेंगे। जब आप वोकैब पे क्लिक करोगे ना तो अलग अलग फोल्डर्स खुलेंगे। ओ डब्ल्यू एस का फोल्डर खुलेगा, ईडियम्स का फोल्डर खुलेगा, एंटोनियम का और सिनोनिम का। तो आपको ओ डब्ल्यू एस का फोल्डर खोलना है, यानी कि वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन। तो वहां पर भी दो लेक्चर्स डाल दिए मैंने, ठीक है। तो एक बार जाके देख लो, जाके देखने में कोई हर्ज नहीं है। अगर आपको लगे कि हाँ सर से समझ में आ रहा है तो बिल्कुल आप तैयारी करो। और मेरा टारगेट सिर्फ इतना सा है कि आप लोगों को मैं सेलेक्ट करवाऊं। इंग्लिश के लिए तो मैं बेस्ट आपको दूंगा ही, जो मैं दूंगा। सबसे बड़ी बात क्या है कि जो मैं आपको दूंगा कंटेंट, उसके अलावा बाहर से पढ़ने की आपको कोई जरूरत नहीं है।
ना कहीं से प्रैक्टिस करनी है आपको, करना चाहो तो कर सकते हो, रोकूंगा नहीं, ठीक है। वो कैब एक्स्ट्रा कहीं से याद नहीं करनी, जो मैं क्लास में कराऊंगा वो अगर कर लिया उससे बाहर नहीं आएगा। ग्रामर में जितना प्रैक्टिस करा दूंगा उसके बाहर नहीं आएगा। इससे ज़्यादा मैं क्या बड़ी बात बोलूँ, तो आप एक बार जाके देख लेना, फ्री है, कोई पैसा आपको देना नहीं है, ठीक है। एक बार जाके डेमो को जरूर देखना, ठीक है। और अगर आपको लग रहा है कि सर मेरा स्कोर बहुत ही कम आ रहा है, मुझे तो सर 2025 की ही तैयारी करनी है, बिल्कुल प्री की शुरू से तैयारी करनी है, बेसिक से तैयारी करनी है, तो आप लोगों का भी इंतजाम मैंने कर दिया है। पहले भी मैंने इसकी अनाउंसमेंट की थी कल। देखो ये बिल्कुल एक जीरो से बिल्कुल बैच हमने शुरू किया है, बिल्कुल बेसिक से, इंग्लिश का फाउंडेशन बैच बिल्कुल जीरो से शुरू किया है। अभी ये बैच स्टार्ट हुआ नहीं है, एडमिशन इसका ओपन हो चुका है, ठीक है। इसका जो बैच स्टार्ट होगा वो स्टार्ट होगा आपका 22 अक्टूबर से, यानी कि इसी महीने की 22 तारीख से, ठीक है। ट्वेंटी सेकेंड अक्टूबर से आपकी जो क्लासेस है वो स्टार्ट हो जाएंगी। एडमिशन शुरू हो चुका है, तो आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। एप्लीकेशन के ऊपर ही जब आप जाओगे एप्लीकेशन पे, वहां पर आपको ये वाला पोस्टर मिल जाएगा उड़ान बैच, इस पर क्लिक करके आप बैच को ले सकते हो। बैच सिर्फ और सिर्फ आपको सेवन डबल नाइन का मिल रहा है, ठीक है, सेवन डबल नाइन का। वैलिडिटी इसकी दो साल की कर दी है मैंने, लेकिन दो साल से पहले सिलेक्शन लेके निकल जाना, बार बार नहीं पढ़ना पड़े आपको। सब कुछ कराने वाला हूँ, बताने की जरूरत नहीं, complete grammar, complete vocab, complete comprehension, doubt session, सब कुछ कराने वाला हूँ, बिल्कुल जीरो से, बिल्कुल शून्य से। इसलिए इसकी जो टैगलाइन हमने फिक्स की है, टैगलाइन क्या है, शून्य से शिखर तक। देखो टैगलाइन क्या है, शून्य से शिखर तक, बिल्कुल जीरो से लेकर आपको माउंट एवरेस्ट की चोटी तक पहुंचाने का जो दावा है वो मैं कर रहा हूं और मैं पूरा करूंगा बिल्कुल, ठीक है। और इसके बारे में और क्या क्या बातें हैं, देखो एडमिशन ओपन हो चुका है, कंप्लीट ग्रामर कराऊंगा, प्रैक्टिस शीट दूंगा, क्लास नोट्स दूंगा, कंप्लीट वोकैब कराऊंगा स्मार्ट ट्रिक्स के साथ में, उसके भी क्लास नोट्स और PDFs दूंगा, कंप्लीट कॉम्प्रिहेंशन कराऊंगा, प्रैक्टिस कराऊंगा, स्मार्ट अप्रोच बताऊंगा, प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप आपको मिलेगा जिसमें आप अपने डाउट पूछ सकते हो, बात कर सकते हो मुझसे। वीकली हम लोग लाइव डाउट सेशन किया करेंगे जिसमें आप अपने डाउट पूछ सकते हो। फीस की कितनी है, सेवन डबल नाइन, और वैलिडिटी कितनी है, दो साल की। तो ये बैच आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा, website W W W dot English by Roshan dot com वहाँ पे मिल जाएगा। कोई इंक्वायरी चाहिए अगर तो इस नंबर पे व्हाट्सएप कर देना, nine two three four six nine two five one eight, ठीक है। और डिटेल में अगर आपको इस बैच के बारे में जानना है तो इसी चैनल पे एक वीडियो मैंने डाली थी, लॉन्ग वीडियो, आप जाके देखना, ठीक है। आ, उस वीडियो का जो थंबनेल होगा वो ये होगा कि इंग्लिश की वजह से अब कोई फेल नहीं होगा, ऐसा मैंने एक वीडियो वहां पर डाल रखा है इसी चैनल पे, तो आप एक बार उस वीडियो को पूरा देख लेना। वो भी शायद दस से पंद्रह मिनट की वीडियो है या शायद बीस मिनट की वीडियो है। उस वीडियो को अगर आप पूरा देख लोगे आपको समझ में आ जाएगा कि इस बैच के अंदर मैं क्या कराने वाला हूँ, कितनी धुआंधार तरीके से तैयारी कराने वाला हूँ, ठीक है मेरे भाई। तो जो मैंने बताया मेन बात यह है कि आप इसका ध्यान रखना, इसका ध्यान रखना और ज़्यादा भटकने की जरूरत नहीं है। जितना ज़्यादा आप देखोगे ना कट ऑफ्स कट ऑफ्स, उतना ज़्यादा आपके माइंड में कंफ्यूजन पैदा होगा। मेंस की तैयारी कर लो ना यार, क्या जा रहा है तुम्हारा। अगर तुम्हारा स्कोर इससे पाँच का नंबर कम भी है, क्या बिगड़ जाएगा तैयारी कर लोगे तो? कुछ बिगड़ थोड़ी रहा है, कुछ प्रॉफिट ही मिल रहा है ना, कंटिन्यूटी बनी रहेगी ना आपकी, पढ़ाई से पिछड़ोगे नहीं ना कम से कम। प्री के लिए अगर तैयारी करना भी चाहोगे रिजल्ट के बाद, अगर रिजल्ट में नाम नहीं भी है तो मैंने क्या बताया, कम से कम एक कंटिन्यूटी रहेगी तो आप आराम से प्री की तैयारी में घुस जाओगे, ठीक है। तो ज़्यादा कट ऑफ कट ऑफ मत खेलो, आराम से मेंस की तैयारी में लग जाओ, अच्छी जगह से पढ़ो जहाँ से भी पढ़ रहे हो, बहुत सारी प्रैक्टिस करो, ठीक है। और सीजीएल मेंस के लिए जो एक स्ट्रेटजी वीडियो है वो मैं लेके आने वाला हूँ बहुत जल्दी। छोटी सी वीडियो रहेगी लेकिन इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी, उसको भी देख लेना, ठीक है भाई। तो मैं आपसे मिलता हूँ अगले लेक्चर के साथ में, तब तक के लिए सभी को भाई शुभ रात्रि और सभी को भाई जय हिंद।